Hello friends, welcome to my channel. My name is Sonali Shah, artist. और इस वीडियो में हम वाटर कलर डेमो देखेंगे और साथ ही साथ एक वर्ल्ड फेमस Artist के बारे में मैं आपको जानकारी दूंगी। आज के Artist है Leonardo da Vinci. ये बहुत ही इंटेलिजेंट इंसान थे, सबसे प्रभावशाली व्यक्ति इनको माना जाता है। इनके बारे में सुनिए कुछ रोचक बातें। इनका जो जन्म है वो 15 अप्रैल चौदह सौ बावन में इटली नामक इटली में विंची नामक टाउन में हुआ था। इन इनके बचपन बचपन के बारे में तो ज़्यादा कुछ जानकारी नहीं है, लेकिन मैं आपको थोड़ी सी जानकारी उनके बारे में देती हूँ। चौदह साल की उम्र में उन्होंने प्रसिद्ध चित्रकार वोरोकियो के पास जाके कुछ चित्रकारी, painting और कला समेत कई चीज़ों का उन्होंने ज्ञान हासिल किया। इटली के ये जो महान चित्रकार थे, चित्रकला के साथ साथ वो वे वैज्ञानिक, मूर्तिकार, वास्तुशिल्पी, संगीतज्ञ, कुशल यांत्रिक, इंजीनियर तथा वैज्ञानिक थे। सबसे शॉकिंग बात तो ये है कि इसके साथ साथ वो anatomy, geology, bio, biology, botany, astronomy, ये लिटरेचर, इन सभी विषयों में इन्होंने महारत हासिल की थी। ये और ये सभी ज्ञान वो उन्होंने स्कूल में जाके नहीं प्राप्त किया। उनकी ज़िंदगी में वो कभी स्कूल ही नहीं गए। ये सभी ज्ञान उन्होंने अपने सेल्फ स्टडी करके प्राप्त किया था। देखिए दोस्तों, इनके बारे में एक गजब बात मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। एक ही समय में वो एक हाथ से लिख सकते थे और दूसरे हाथ से painting कर सकते थे। ये कला उनके हाथ में थी। आ, उनके कई चित्र आज तो खो चुके हैं, गुम हो चुके हैं, लेकिन विंची अपने चित्रों के कारण ही वर्ल्ड में प्रसिद्ध हुए थे। मोनालिसा और लास्ट सफ़र ये इनके सबसे प्रसिद्ध चित्र माने जाते हैं और सबसे महंगे चित्र भी है। मोनालिसा का painting जो है तो वर्ल्ड फेमस है। इसके बारे में मैं क्या कहूँ, इसके बारे में पाँच दस मिनट में तो कुछ कहा नहीं जाता, फिर भी मैं थोड़ा सा आपको इन्फॉर्मेशन देती हूँ कि ये 500 साल पुरानी painting है। इसकी आउटलाइन नहीं बनाई थी, इसको डायरेक्ट पेंट किया गया था। देखिए दोस्तों, हम जब कोई painting करते हैं तो हम पहले उसके आउटलाइन बनाते हैं और फिर painting करते हैं, लेकिन Leonardo da Vinci ने इसका डायरेक्ट painting बनाया था विदाउट आउटलाइन। कौन सी भी painting बनाना मुश्किल होता है दोस्तों।
उस समय उन्होंने ये painting बनाने के लिए लकड़ी का यूज़ किया था, इसी कारण वो आज तक अच्छे कंडीशन में है। अच्छे से अच्छा मटेरियल उन्होंने यूज़ किया था। ऑयल, टर्पेंटाइन और अल्कोहल, इन चीज़ों का यूज़ करके ये painting बनाई थी। जो मोनालिसा की स्माइल जो है वो सबसे ज़्यादा मिस्टीरियस मानी जाती है। ऐसा कहते हैं कि मोनालिसा की आँखों में Leonardo da Vinci ने सिग्नेचर किया था। गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड के अनुसार Leonardo da Vinci की मोनालिसा painting इतिहास में सबसे ज़्यादा इंश्योरेंस वैल्यू वाली painting मानी जाती है। 1911 में पेरिस के म्यूजियम से ये चोरी होने के बाद ये सबसे फेमस painting बन गई थी। 2015 में इसकी कीमत सात सौ एटी, सात सौ सेवन एटी मिलियन यूएस डॉलर इसकी कीमत हो गई थी। एक फेस रिकग्निशन सॉफ्टवेयर के अनुसार ये Leonardo da Vinci की मोनालिसा painting 83% खुश, 9% डिस्गस्टेड, 6% डरी हुई, 2% गुस्से में है। उनकी ड्राइंग थी वो एकदम अनोखी थी। वो नेचर को सुप्रीम मानते थे, नेचर को वो बहुत ही प्यार करते थे, उसको बहुत ही मतलब पसंद करते थे। तो उन, उनका जो नॉलेज था वो art में भी था और साइंस में भी था, तो वो दोनों ही चीज़ों को उन्होंने कंबाइन किया था। हॉर्स की उनकी नॉलेज बहुत थी, उसका टेक्सचर स्ट्रक्चर जो था उनको सब पूरा पता था। उनका हॉर्स का पूरा डिटेल में स्टडी उन्होंने किया था। आज भी उनके बहुत से जो उन, उन्होंने जो स्टडी किया है उसकी वो सब लिख के रखते थे, उसके उनके ड्राइंग आज भी हम देख सकते हैं, अवेलेबल है। उन्होंने कुछ किताबें लिखी थी, उनका पूरा जो वो मटेरियल था वो आज भी हमने संभाल के रखा है। Leonardo da Vinci ने हमें बहुत सी चीज़ें दी थी। ह्यूमन एनाटॉमी के बारे में भी उनको बहुत इंटरेस्ट था, उसके भी उन्होंने बहुत से मतलब ड्राइंग्स निकाले थे। फेस, हैंड, लेग्स, इस तरह के उन्होंने बहुत से ड्राइंग उन्होंने निकाले थे और ह्यूमन एनाटॉमी में भी वो बहुत ज़्यादा पसंद करते थे। जानवरों से वो उनका उनको बहुत लगाव था। बर्ड्स सबसे ज़्यादा उन्हें पसंद थे, इसलिए वो बर्ड्स के जो बर्ड्स में जो लोग बर्ड्स को पकड़ते हैं और पिंजरे में डालते बेचते हैं तो उनके पास से वो खरीद लेते थे और बर्ड को वो आसमान में छोड़ देते थे। मोनालिसा का painting हम जब उल्टा करके देखें तो उसमें भी जानवरों के चित्र दिखाई देते हैं। उनका जो जानवरों का प्यार था वो इतना ज़्यादा था कि वो खुद को मतलब कट्टर शाकाहारी थे वो।
उन्हों, उन्होंने शाकाहार अपनाया था। वो सबसे ज़्यादा प्यार जानवरों से करते थे। वो जो थे, उनकी एक और विशेषता मैं आपके साथ शेयर करती हूँ कि वो जो शब्द लिखते थे वो उल्टे क्रम से लिखते थे। ये उल्टे क्रम से लिखते थे। उनका जो लिखा हुआ जो साहित्य था वो हम आ, मतलब आ, आईने में देख के ही पढ़ सकते थे। जब उन्हें कुछ सीक्रेट रखना हो कुछ बातें तो वो ऐसे उल्टे क्रम से उनको लिखने की कला अवगत थी। उस time Leonardo da Vinci Vinci का परिचय अलग अलग बड़े बड़े किंग से हुआ था और वो उनके दोस्त भी बन गए थे, क्योंकि Leonardo da Vinci ऐसे इंसान थे कि उनको संगीत का ज्ञान था, वो यांत्रिक यांत्रिकी ज्ञान था, इंजीनियरिंग का ज्ञान था, वैज्ञानिक भी थे। तो ये जो किंग थे वो उनको अपने राज्य में बुलाते थे, उनको काम देते थे, उनके उनसे काम करवाते थे, क्योंकि Leonardo da Vinci ये बहुत ही इंटेलिजेंट इंसान था। इसी तरह किंग फ्रांसिस जो थे वो भी इनके अच्छे दोस्त थे। दो मई पंद्रह सौ नाइनटीन पंद्रह सौ उन्नीस में उन्होंने ये जो किंग फ्रांसिस है इनकी बाहों में दम तोड़ दिया। इनके जो अंतिम शब्द है ये है ये है मैं आपको बताती हूँ। मैंने भगवान और मानवता को नाराज़ किया है, मेरा काम उस गुणवत्ता तक नहीं पहुंचा जहां तक पहुंचना चाहिए था। ये उनके अंतिम शब्द थे। इन ये थोड़ी सी जानकारी मैंने आपको Leonardo da Vinci के बारे में दी दी, लेकिन ये सिर्फ painting के बारे में ही मैंने थोड़ा सा आपको जानकारी दी। ये जो थे ये मूर्तिकार, वास्तुशिल्पी, संगीतज्ञ, ये सभी बातों का मैंने कुछ मतलब आपको जानकारी नहीं दी। इसके बारे में बोलना हो तो मुझे ये वीडियो बहुत ही कम हो मतलब कम कम पड़ सकती है, इसलिए सिर्फ मैंने painting से रिलेटेड आपको जानकारी इस वीडियो में आपके साथ शेयर की है। मुझे मतलब मुझे ऐसा लगता है ये जो Leonardo da Vinci का जो लाइफ है ये देख के कि उनके पास भी चौबीस घंटे थे, हमारे पास भी चौबीस घंटे हैं, लेकिन उन्होंने दिन के जो सेकंड मिनट ये सभी इस्तेमाल करके वो, वो हरदम कुछ नया सीखते थे, कुछ नया जानते थे, इसलिए वो वर्ल्ड फेमस हो गए, इतने इंटेलिजेंट हो गए, विश्वविख्यात हो गए। हमको भी टाइम का पूरा सदुपयोग करना चाहिए। हम जो सीख रहे हैं वो, वो उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा हमें जानकारी लेनी चाहिए।
ये ऐसा ही मुझे लगता है कि हमें ना टाइम का पूरा अच्छी तरह से यूज़ करके लेना चाहिए, टाइम हमें बर्बाद नहीं करना चाहिए। इस वीडियो में मैंने आपको Leonardo da Vinci के बारे में थोड़ी सी जानकारी दी। इसी तरह से के और भी वीडियोस में आप, आप बनाऊंगी। आप मुझे मतलब सुझाव दे सकते हैं कि आपको किस Artist के बारे में जानना है। ये मे, मेरा जो वीडियो है ये आपने देखा अंत तक, इसलिए मैं आपको धन्यवाद देती हूँ। इसी के साथ साथ आ, मैं मतलब water colour के साथ साथ मैं Acrylic और Acrylic और ऑयल कलर इस मीडिया में भी काम करती हूँ। मेरा आपको काम देखना हो तो फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देती हूँ, वो आप देख सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए थैंक यू वेरी मच।